के लिए, जिसमें charcoal powder, wood powder, jigger powder and इसको मिक्स करके प्रीमिक्स बनाते हैं और इसको मिक्स करते हैं पानी में डाल के। और इसमें कच्चे बांस की स्टिक भी यूज़ होती है, जिसे हम बैम्बू स्टिक भी बोलते हैं। तो सेटअप करने के लिए किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Trade OTT में। आज हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसा वीडियो जिसमें आपको बताएंगे कि आप कौन से बिज़नेस से शुरुआत कर सकते हैं और उसमें प्रॉफिट मार्जिन और आने वाली खपत के साथ सेटअप करने में टाइम कितना लगेगा आपको और किन किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए। भारत सरकार भी ऐसे बिज़नेस योजनाओं के ज़रिए प्रोत्साहन दे रही है कि लोग आत्मनिर्भर बने और आप भी कई स्कीमों के ज़रिए लाभ उठा सकते हैं जो कम लागत में और आसानी से शुरू किया जा सकता है और आपको रिटर्न वैल्यू भी अच्छी दे सकता है। अगरबत्ती निर्माण ऐसा ही एक बिज़नेस है जिसके बारे में हम सारी जानकारी आपको देंगे आज, क्योंकि शुरू करना तो आसान है दोस्तों, पर सही स्टेप्स क्या होने चाहिए और कैसे आप एक सक्सेसफुल बिज़नेस के रूप में इसको सेटअप कर सकते हैं, मेन बात ये है। और इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में भी होता है। इसकी डिमांड पूरे साल बनी रहती है और फेस्टिवल टाइम में इसकी खपत बढ़ जाती है और हर धर्म के लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूँगा आपसे, अगर आपने अभी तक Trade OTT को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन प्रेस करके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऐसे ही बिज़नेस आइडियाज़ की फुल जानकारी सबसे पहले पाकर भीड़ से बचने का प्रयास करें। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अगरबत्ती बिज़नेस की, आप कैसे शुरू कर सकते हैं इसको, इसमें क्या रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी, मशीन के बारे में क्या कॉस्टिंग आती है इसकी, अगरबत्ती कैसे बनाते हैं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें बिना स्किप किए। तो इसमें आपको क्या-क्या रॉ मटेरियल चाहिए होगा शुरू करने के लिए। तो अगरबत्ती प्रीमिक्स यूज़ होता है इसमें रॉ मटेरियल के, के लिए, जिसमें charcoal powder, wood powder, jigger powder and इसको मिक्स करके प्रीमिक्स बनाते हैं और इसको मिक्स करते हैं पानी में डाल के। और इसमें कच्चे बांस की स्टिक भी यूज़ होती है, जिसे हम बैम्बू स्टिक भी बोलते हैं। तो सेटअप करने के लिए किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो आप इस बिज़नेस को छोटे बड़े दोनों लेवल पर सेटअप कर सकते हैं। अगर आप Agarbatti Making Machine को घर वाली इलेक्ट्रिसिटी से चलाना चाहें तो उससे भी चला सकते हैं, वो भी कनेक्शन से काम हो जाएगा आपका। एंड इसको कोई महिला भी आराम से चला सकती है, क्योंकि सारा काम ये ऑटोमेटिक होगा, बाद में आपको कलेक्ट करके रखना होगा। किन मेन पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना चाहिए। आप मशीन की स्पीड अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपको वेस्टेज का ख्याल रखना होगा और आपको अगरबत्ती बनाने के बाद इसको धूप में नहीं सुखाना है, छाँव में या फिर आप पंखे की हवा में सुखा सकते हैं और सूखने के बाद ही इसमें परफ्यूम ऐड करें।
परफ्यूम ऐड करने के बाद फिर से इसको सुखा लें और फिर उसको आप पैकेट में पैक करके कार्डबोर्ड वाले या फिर पाउच पैकेजिंग पीपी पैकेट में किसी में भी आप थोड़े अच्छे लेवल पे स्टार्ट करना चाहें तो अगरबत्ती काउंटिंग मशीन भी ले सकते हैं, जिससे आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। आपको ध्यान नहीं रखना होगा कि अगरबत्ती की काउंटिंग का पैकेट में ऐड करते टाइम मशीन की कैपेसिटी कितनी होती है। तो इस मशीन से आप 60 से 70 किलो अगरबत्ती एक दिन में बना सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं और बिज़नेस आप जीवन भर चला सकते हैं, क्योंकि इसकी डिमांड बारह महीने रहती है पूरे साल में। और कोई धार्मिक स्थल पे अगर आप रहते हैं तो आपके लिए संजीवनी बूटी साबित हो सकता है। बिज़नेस में आने वाली लागत और मुनाफा कितना होता है इससे। इस मशीन की शुरुआती कीमत पैंसठ से सत्तर हज़ार रुपये तक है और इसका रॉ मटेरियल कॉस्ट अलग से। अगर देखा जाए तो फुल सेटअप के लिए आपको डेढ़ लाख रुपए में शुरू कर सकते हैं इसको। अगर परफ्यूम अप्लाई करने के बाद 100 किलो का आइडिया लें तो इसमें आपको 25 से 28 परसेंट प्रॉफिट हो सकता है और महीने के हिसाब से देखा जाए तो आप दो से ढाई लाख तक प्रॉफिट भी कमा सकते हैं, लेकिन ये प्रोडक्शन पर निर्भर करता है। इसमें एक किलोवाट की बिजली की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों, कोई भी बिज़नेस शुरू करने से पहले उसकी सही जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। अगर सही मार्गदर्शन नहीं मिल पाया आपको तो नया व्यवसाय शुरू करने में काफ़ी समस्या हो सकती है। और Trade OTT का यही प्रयास है कि आपको बिज़नेस से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन दें और आप एक सफल एंटरप्रेन्योर बनें। एंड हम आपका साथ देंगे उसमें। जो भी हमारी तरफ से कोई क्वेरीज अगर आपको रिजॉल्व करने में हेल्प होती है, आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं।